नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
16 जनवरी को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करेंगी राज्य की एनएचएम अनुबंधित नर्सें, अन्य अनुबंधित मेडिकल कर्मी भी देंगे साथ। राज्य में वर्षों से स्वास्थ्य विभाग में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन एनएचएम के तहत अनुबंध पर सेवा दे रही एएनएम, जीएनएम नर्सों, पैरामेडिकल कर्मियों ने 16 जनवरी को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने की घोषणा की है। इससे पहले आज अनुबंधित नर्सों, पैरामेडिकल कर्मियों के शिष्टमंडल ने रांची के civil surgeon doctor Vinod Kumar और डीसी राहुल कुमार को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपकर अपनी मांगों और आंदोलन की रूपरेखा से अवगत कराया। झारखंड के अन्य जिलों में भी डीसी के माध्यम से राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के कर्मियों ने मुख्यमंत्री को ज्ञापन भेजा है। ज्ञापन में अनुबंध कर्मियों ने अपनी वर्षों पुरानी मांग और सरकार के वादा खिलाफी सेवा नियमितीकरण को लेकर सरकार का उदासीन रवैया का जिक्र है। आंदोलन की घोषणा करने वाली अनुबंधित नर्सों के संगठन ने मुख्यमंत्री आवास घेराव के साथ साथ हड़ताल से संबंधित कार्यक्रम की घोषणा की है। कांके क्षेत्र में तापमान में आई गिरावट, न्यूनतम तापमान एक डिग्री सेल्सियस। राज्य भर में कड़ाके की सर्दी का सितम जारी है। तापमान में लगातार गिरावट होने से कड़ाके की ठंड पड़ रही है। आपको बता दें कि राजधानी रांची के कांके में न्यूनतम तापमान एक डिग्री सेल्सियस दर्ज की गई है। बीते 48 घंटे में न्यूनतम तापमान में 3.5 डिग्री सेल्सियस की कमी आई है। वहीं हवा भी 3.3 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चली है, जिसके कारण तापमान में गिरावट आई है और ठंड बढ़ गई है। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के अनुसार आज 8 जनवरी को कांके का अधिकतम तापमान 19.3 डिग्री और न्यूनतम तापमान 1 डिग्री सेल्सियस दर्ज की गई है, जबकि 7 जनवरी को अधिकतम तापमान 18.5 और न्यूनतम तापमान 2.3 डिग्री सेल्सियस मापा गया था। वहीं 6 जनवरी को तापमान क्रमशः 21.5 और 5 डिग्री सेल्सियस था। बताया जा रहा है कि यह तापमान असामान्य नहीं है। आने वाले दिनों में तापमान में और कमी देखने को मिलेगी। बिहार में शुरू हुई जाति आधारित जनगणना। बिहार में जाति आधारित जनगणना का काम शनिवार से शुरू हो गया। यह दो चरणों में कराई जाएगी। पहले चरण में 7 से 21 जनवरी तक मकानों और परिवारों की गिनती का काम शुरू होगा। दूसरा चरण अप्रैल में होने की संभावना है, जिसमें जाति आधारित गणना के साथ आर्थिक स्थिति से जुड़े आंकड़े भी जुटाए जाएंगे। राज्य में एक माह लगातार स्कूल नहीं आने वाले बच्चे माने जाएंगे ड्रॉप आउट। राज्य में वर्ष 2022-23 के लिए शिशु पंजी अपडेट करने का कार्य विद्यालय स्तर पर 11 जनवरी से शुरू होगा। झारखंड शिक्षा परियोजना के द्वारा इस संबंध में दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। पत्र में कहा गया है कि अगर बच्चा किसी भी कोटि के विद्यालय में नामांकित हो पर सर्वे तिथि से लगातार एक माह या उससे अधिक समय तक अनुपस्थित रह रहा हो तो उसे ड्रॉप आउट माना जाएगा। जिन बच्चों का कभी भी विद्यालय में नामांकन ही ना हुआ हो तो उसे अनामांकित कहा जाएगा। इसके अलावा वैसे बच्चे जिनका पिछले 30 दिन के कार्य दिवस में पचासी फीसदी से कम उपस्थिति रहा हो तो उसे अनियमित उपस्थिति वाले बच्चे की श्रेणी में रखा जाएगा। शिशु पंजी अपडेट करने को लेकर शिक्षकों को प्रशिक्षण भी दिया जाएगा।
शूटर छानते रहे जंगल की खाक, तेंदुए ने गांव में घुसकर किया युवक पर हमला। गढ़वा और लातेहार में चार लोगों की जान ले चुके आदमखोर तेंदुए की तलाश में हैदराबाद से आए शूटर सफत अली खान की टीम तीन दिनों से जुटी हुई है। शनिवार को भी टीम जंगल में तेंदुए की तलाश कर रही थी। इसी बीच तेंदुए ने रमकंडा थाना क्षेत्र के झगुवाही टोला में एक युवक पर हमला कर दिया। युवक इस हमले में बाल बाल बच गया। तेंदुए के हमले की यह घटना रात आठ बजे की है। गांव वालों के अनुसार तीस वर्षीय युवक दिलदार सिंह किसी काम से अपने घर से बाहर निकला था। इसी बीच तेंदुए ने उस पर झपट्टा मारकर हमला कर दिया। आसपास हो रहे तेंदुए के हमले के कारण पहले से ही सतर्क दिलदार सिंह ने डंडा उठाया और चिल्लाने लगा। तब तक कई ग्रामीण वहां जमा हो गए। इसी बीच तेंदुआ वहां से जंगल की ओर भाग गया। वनपाल धीरेन्द्र कुमार चौबे और शूटर सफत अली खान की टीम के सदस्यों ने बताया है कि तेंदुआ फुर्तीला शिकारी प्रवृत्ति के होने के कारण तेजी से अपना लोकेशन बदल लेता है। एक घंटे में वह पांच किलोमीटर की दूरी तय कर लेता है। दो दिन पहले भंडारिया के जिस इलाके में तेंदुआ देखा गया था, शिकारियों की टीम उसे वहीं ढूंढ रही थी, जबकि तेंदुआ वहां से 20 किलोमीटर दूर रमना के इलाके में पहुंच गया। अब रमना इलाके में तेंदुए की मौजूदगी को देखते हुए टीम नए सिरे से रणनीति बनाकर तेंदुआ को पकड़ने का अभियान चलाएगी।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
रांची के लोअर बाजार में लगी भीषण आग, बारह दुकानें जलकर राख। राजधानी रांची के लोअर बाजार थाना इलाके में भीषण आग लगने की खबर सामने आई है। आग लगने की खबर जैसे ही इलाके में पहुंची, वहां अफरा तफरी का माहौल हो गया। आग की चपेट में आने से बारह दुकानें जलकर खाक हो गए, जिनमें ज्यादातर सब्जी और कपड़े की दुकान हैं। इसके साथ ही इस आगजनी में लाखों की संपत्ति के जलने का अनुमान लगाया जा रहा है। इस आगजनी के बाद से ही दुकानदार काफी परेशान हैं। मिली जानकारी के अनुसार शनिवार देर शाम भीषण आग लगी थी। आग की लपटें इतनी तेज थी कि बाजार के करीब एक दर्जन दुकानें जलकर खाक हो गए। बताया जा रहा है कि रात ग्यारह बज के पंद्रह मिनट में गुदरी बाजार के कुछ युवक बोरसी ताप रहे थे। इसी दौरान आग की लपटें तेज हुई और एक दुकान में आग लग गई और देखते ही देखते आग फैल गई। स्थानीय लोगों ने आग को बुझाने की काफी कोशिश की, लेकिन उन्हें कामयाबी नहीं मिली। लोगों ने तुरंत दमकल की टीम को और स्थानीय पुलिस को मामले की जानकारी दी। सूचना मिलने के बाद 45 मिनट बाद दमकल की गाड़ी मौके पर पहुंची। आधे घंटे की भारी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। हालांकि अब तक यह नहीं पता चल पाया है कि आग से कितने का नुकसान हुआ है, लेकिन दुकानदारों के अनुमान के अनुसार आग में दस लाख की संपत्ति जलकर राख हो गई है। दुकानदारों का कहना है कि आग लगने की वजह से उनकी रोजी रोटी का साधन पूरी तरह से बर्बाद हो गया है। झारखंड के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री हेमेंद्र प्रताप देहाती के निधन पर सीएम हेमंत ने जताया शोक। झारखंड के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री हेमेंद्र प्रताप देहाती के निधन पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शोक जताया। कहा कि उनके निधन से आहत हूं। दिवंगत आत्मा को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिवार को इस घड़ी में शक्ति देने की प्रार्थना ईश्वर से की। कहा कि हेमेंद्र जी का जीवन हम सभी के लिए प्रेरणादायी रहेगा। बता दें कि शनिवार की शाम रिम्स में इलाजरत नब्बे वर्षीय हेमेंद्र जी का निधन हो गया। सांस लेने में तकलीफ होने के बाद उन्हें एक माह पूर्व रिम्स में भर्ती कराया गया था। देहाती भवनाथ पूर्व विधायक शाह पूर्व स्वास्थ्य मंत्री भानु प्रताप शाही के पिता थे।
छात्रों के दो गुटों में मारपीट, दो राउंड फायरिंग भी हुई। धनबाद के कोयलांचल में मारपीट के दौरान फायरिंग और हिंसक झड़प की घटना हुई है। छात्रों के दो गुटों में मारपीट का मामला सामने आया है, जिसमें दोनों पक्ष के लोगों को चोट आई है। इस मामले को लेकर पुलिस कार्रवाई कर रही है। दोनों पक्ष से एफआईआर भी की जा रही है। धनबाद में छात्र के दो गुटों में मारपीट की घटना घटी है, जिसमें आधा दर्जन लोग घायल हो गए हैं। इसमें दो राउंड फायरिंग की बात कही जा रही है। यह सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और मौके पर पहुंची पुलिस के द्वारा घायलों को अस्पताल भेजा गया है। दोनों पक्ष की लिखित शिकायत पर मामला दर्ज करने की बात पुलिस द्वारा कही जा रही है। इस पर मामले की आगे की जांच की जा रही है। जिला के गौशाला ओपी क्षेत्र अंतर्गत अंबेडकर नगर कॉलोनी में छात्र के दो गुटों में जमकर मारपीट की घटना हुई। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि किसी बात को लेकर सिंदरी कॉलेज के पास छात्र के दो गुटों के बीच विवाद हो गया था। देवघर में पूर्व सैनिकों का कैंडल मार्च, जताया बैंक गार्ड की पिटाई का विरोध। पिछले दिनों पंजाब नेशनल बैंक गार्ड की पिटाई का मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है। साथ ही आरोपी पुलिस पदाधिकारी के खिलाफ लोगों का आक्रोश बढ़ता जा रहा है। इसी को लेकर शनिवार शाम शहर में पूर्व सैनिकों का कैंडल मार्च देखने को मिला। उन्होंने एक सुर में नगर थाना प्रभारी रतन सिंह को नौकरी से निष्कासित करने की मांग की। देवघर में पूर्व नगर थाना प्रभारी रतन सिंह द्वारा बैंक गार्ड का पिटाई का विरोध हो रहा है। इसको लेकर पूर्व सैनिक संगठन के बैनर तले दर्जनों पूर्व सैनिकों ने टावर चौक से वीर कुंवर सिंह चौक तक कैंडल मार्च निकाला गया। बैंक गार्ड की पिटाई करने वाले थाना प्रभारी रतन सिंह को नौकरी से निष्कासित और जेल भेजने की मांग को लेकर शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन किया। शहीद शेख भिखारी और टिकैत उमराव सिंह की शहादत दिवस आज, सीएम ने किया नमन। अंग्रेज शोषण के खिलाफ विद्रोह करने वाले झारखंड के वीर सपूत अमर वीर शहीद शेख भिखारी और टिकैत उमराव सिंह का शहादत दिवस है। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उन्हें सत सत नमन किया। वहीं रांची के सिकिदिरी में शहीद शेख भिखारी के पैतृक गांव खुदिया लोटवा में शहादत दिवस पर कई कार्यक्रम आयोजित हो रहे हैं। दूसरी ओर रांची के अन्य क्षेत्रों में भी कई कार्यक्रम आयोजित हो रहे हैं। पारसनाथ सम्मेद शिखर विवाद में अब आदिवासी भी कूदे, पहाड़ को बताया अपना धर्म स्थान, 10 जनवरी को जुटेंगे लोग। झारखंड स्थित सम्मेद शिखर पारसनाथ पहाड़ी के विवाद में अब आदिवासी संगठन और स्थानीय लोग भी कूद पड़े हैं। आदिवासी संगठनों ने पहाड़ी को अपना धरोहर और पूज्य स्थान बताते हुए इस पर दावा ठोका है। धरोहर को बचाने के आह्वान के साथ आगामी 10 जनवरी को यहाँ देश भर के आदिवासियों से जुटने की अपील की गई है। खास बात यह है कि इन संगठनों की अगुवाई झामुमो के वरिष्ठ विधायक लोबिन हेम्ब्रम कर रहे हैं। पहाड़ी के आसपास के लगभग 50 गांव के लोगों ने कहा है कि इसकी तराई में वे पीढ़ियों से रहते आए हैं और इस पर किसी खास समुदाय का अधिकार नहीं हो सकता। ध्यान रहे कि सम्मेद शिखर पारसनाथ पहाड़ी को पर्यटन स्थल के रूप में नोटिफाई किए जाने के विरोध में देश विदेश में जैन धर्मावलंबी लगातार प्रदर्शन कर रहे थे। इसके बाद बीते 5 जनवरी को केंद्र सरकार ने इस नोटिफिकेशन में संशोधन करते हुए यहां पर्यटन की सभी गतिविधियां स्थगित करने का आदेश जारी किया था। केंद्र सरकार ने यहां मांस शराब की बिक्री पर रोक, लगाने और इस स्थान की पवित्रता को अक्षुण्ण रखने के लिए सभी आवश्यक कदम उठाने के निर्देश भी राज्य सरकार को दिए हैं। अब आदिवासी संगठनों का कहना है कि इस स्थान पर भी सबसे प्राचीन समय से आदिवासी रहते आए हैं। यह पहाड़ हमारा मारंग बुरु है। मारंग का अर्थ होता है देवता और बुरु का अर्थ होता है पहाड़। सदियों से हम यहाँ अपने प्राचीन तौर तरीके से पूजा करते आए हैं। अगर केंद्र या राज्य सरकार के किसी भी आदेश के जरिए यहाँ के मूल निवासियों और आदिवासियों को इस स्थान पर जाने या फिर अन्य तरह की परंपराओं के निर्वहन से रोका जाएगा तो इसका पुरजोर विरोध होगा। बाबूलाल मरांडी ने रिम्स जाकर हेमेंद्र प्रताप देहाती को श्रद्धांजलि अर्पित की। झारखंड के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री और भवनाथपुर के विधायक हेमेंद्र प्रताप देहाती की शनिवार शाम रिम्स में इलाज के दौरान निधन हो गया। वह पिछले कई दिनों से बीमार चल रहे थे। उनके निधन पर बाबूलाल मरांडी समेत कई नेताओं ने शोक जताया है। बाबूलाल मरांडी ने रिम्स पहुंचकर दिवंगत आत्मा को श्रद्धांजलि दी। इसके साथ ही भानु प्रताप का ढाढ़स भी बंधाया। उनके साथ भाजपा विधायक शशि भूषण सिंह समेत कई बीजेपी नेता पहुंचे थे।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।